हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 7.1 का Question number 10। Question number 10 क्या कहता है, what fraction of these circles have cross in them. यहाँ पे हमारे ये 8 सर्कल्स दे रखे हैं, हमें इसमें जिसमें क्रॉस बना रखा है जिन सर्कल्स में उसका फ्रैक्शन लिखना है। तो यहाँ पे इसका हम सॉल्यूशन देख लेते हैं, किस तरह से सॉल्यूशन करेंगे। यहाँ पे सॉल्यूशन डाल लेते हैं। तो चूंकि हमें लैंग्वेज में दे रखा है तो आंसर हमें लैंग्वेज में लिखना पड़ता है। तो पहले लिखेंगे टोटल सर्कल्स। अब यहाँ पे टोटल सर्कल्स कितने हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8। तो टोटल सर्कल्स जो हैं वो 8 हैं, तो यहाँ पे 8 लिख लेंगे। अब इसमें कितने सर्कल्स हैं जिसमें क्रॉस है, 1 2 3 4। तो 4 सर्कल्स ऐसे हैं जिसमें क्रॉस है, तो यहाँ पे लिखेंगे सर्कल्स हैविंग क्रॉस कितने हैं, 4। तो हम फ्रैक्शन कैसे फाइंड आउट करते हैं, फ्रैक्शन हम इस तरह से फाइंड आउट करते हैं कि टोटल को हम क्या करते हैं, नीचे लिखते हैं और जिसका फ्रैक्शन पूछा होता है उसको हम ऊपर लिखते हैं। तो किसका फ्रैक्शन पूछा है, ऐसे सर्कल्स का जिसमें क्रॉस है। तो कितने सर्कल्स, 1 2 3 4, तो ऊपर लिखेंगे हम 4। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ पे हम लैंग्वेज लिख लेते हैं फ्रैक्शन ऑफ सर्कल्स हैविंग क्रॉस। ये आ गया 4/8। और अगर इसको हम सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखना चाहें तो किस तरह से लिखेंगे, यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ऊपर वाला जो है ये 4 है, नीचे 8 है, दोनों ही नंबर जो है वो 4 से डिविजिबल है। तो हम क्या करते हैं, इसको हम 4 से डिवाइड कर देते हैं दोनों को। तो ये हो जाएगा 4 1 ज़ा 4 और नीचे हो जाएगा 4 2 ज़ा 8। तो 1/2 जो है ये इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।